नमस्कार स्वागत आपका इंडिया न्यूस 28 में ये बात करते हैं वर्दिप्रदेश की गोच खास ख़बरों की पूर्व महापोर के घर में लगी आग लाकों का हुआ नुकसान पुलिस ने कड़ी मिशकत के बाद फायर ब्रिगीड वमिस्थानी जनों की मदद से आग पर काबू पाया पूर्व महापोर राजंतर तामरकार द्वारा बताया गया कि आग लगबग शौर्ट सर्केट से लगी है स्तानी जनों एवं पुलिस की मदद से आग पर काबू पाया लगबग लाखों रुपए का नुकसान हुआ रिवसमवादता मनोश्तिवारी के रिपोर्ट कर्मचारी है और जो महले के लोग है उनके सहायता से तत्काल आग में बुझाने का काम सुरू हुआ है लगबग आधे घंटे के कड़ी मसक्कत के बाद आग पी काबू पालिया गया है अभी तक जो कारण ग्यात हुआ है उसमें प्रतीत हो रहा है कि सार्ट सर्केट से हुआ है अभी भी कार जारी है यह वाट प्रमांग 29 कट्रा पालेंटोला पूर महापार आधर्णी सी राइन तामरकार जी की घर में आग लग गई यह आग के इसका कारण अभी तो नहीं पता है लेकिन पुलिस मौजूद है के कारणों का पता लगाएगी लेकिन इसमें को कुछ घटना होती रहती है एक साल में चार-चार महुते आपकी घर में हो गई पता नहीं क्या कारण है कि आया कुछ कह नहीं सकते हैं अब नुकसान का अकलन तो देखिए बाद भी हो पाएगा चुकि अभी आग लगी हुई है बरावर नगार नियाम का अमला लगा हुआ है वर्दवान महापाउर जी अजय मिस्रा बाबा जी से जैसे हमको पता चला संपर किया गया अब ताम्रगा जी ने हमको फोन किया तो हमने ततकाल महापाउरी संपर किया उन्होंने फार विगेट भीजा और पूरी घटना की जानकारी ले रहें नजर भी बनाए हुए है हाथ कि में काबू पा गया है पालिया गया लेकिन थोड़ा बहुत आग अभी अलमारी के आग नहीं पूत रही है अलमारी के में आग बराबर लगी हुई है लेकिन प्रियास जारी है दो कंपरों में एक नीचे दो कंपरों में आग लगी हुई है नीचे पूरा सेफ है ले जरूर हुए है किसका मैं राम प्रकास्ति वारी डेडू पूर पार्शत नगरपाली क्रिंगम रीवा